कस्तूरबा मोहनदास गांधी एक भारतीय राजनीतिक कार्यकर्ता थीं। उन्होंने अठारह में मोहनदास गांधी से शादी की। अपने पति और बेटे के साथ वह ब्रिटिश भारत में भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में शामिल थीं। वह काफ़ी हद तक अपने पति से प्रभावित थीं। राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस पर हर साल 11 अप्रैल को मनाया जाता है। यह दिन कस्तूरबा गांधी की जयंती भी है। मोहनदास उन्हें प्यार से बा कहकर बुलाते थे। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है नीतीश पांडे और ये एक पर्सनैलिटीज वीडियो की सीरीज़ है जिसमें हर एक पर्सनैलिटी पे मैं आपको बताऊंगा। ये बहुत ही एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है, लेकिन इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले I request everyone कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक एंड कमेंट करें। आप इस चैनल पे यूपीएससी रिलेटेड सब्जेक्ट्स को भी पढ़ सकते हैं जिनके प्लेलिस्ट हम लोगों ने बनाया है। ये सारा कंटेंट फ्री ऑफ कॉस्ट है। जो भी सीरियस UPSC aspirants हैं वो वाइस सर को कांटेक्ट कर सकते हैं on WhatsApp seven two double zero six eight one six seven five test series और Foundational Videos के लिए। अर्ली लाइफ। कस्तूरबा गांधी का जन्म 11 अप्रैल अठारह सौ उनहत्तर को गोकुल दास कपाड़िया और व्रज कुंवरबा कपाड़िया के घर हुआ था। परिवार गुजराती हिंदू व्यापारियों की मोध बनिया जाति का था और तटीय शहर पोरबंदर में स्थित था। मई अठारह सौ तिरासी में कस्तूरबा की शादी तेरह वर्षीय मोहनदास के उनके माता-पिता द्वारा तय की गई शादी में हुई थी। भारत में अरेंज मैरिज आम और पारंपरिक थी। पॉलिटिकल कैरियर। कस्तूरबा गांधी ने अपनी पहली बार 1904 में दक्षिण अफ्रीका में राजनीति में खुद को शामिल किया, जब उन्होंने अपने पति और अन्य लोगों के साथ डरबन के पास फीनिक्स सेटलमेंट की स्थापना की। 1913 में उन्होंने दक्षिण अफ्रीका में भारतीय प्रवासियों के साथ दुर्व्यवहार के विरोध में भाग लिया, जिसके लिए उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया और 23 सितंबर 1913 को कड़ी मेहनत की सजा सुनाई गई। जेल में रहते हुए उन्होंने प्रार्थना में अन्य महिलाओं का नेतृत्व किया और शिक्षित महिलाओं को अशिक्षित महिलाओं को पढ़ाने और लिखना सिखाने के लिए प्रोत्साहित किया। गांधी और मोहनदास, यहाँ गांधी का मतलब है कस्तूरबा गांधी। गांधी और मोहनदास जुलाई 1914 में दक्षिण अफ्रीका छोड़कर भारत में रहने के लिए लौट आए। कस्तूरबा की पुरानी ब्रोंकाइटिस के बावजूद उन्होंने पूरे भारत में नागरिकों, नागरिक कार्यों और विरोध प्रदर्शनों में भाग लेना जारी रखा और जब वह जेल में थे तो अक्सर अपने पति की जगह लेती थीं। उनका अधिकांश समय आश्रमों में मदद करने और सेवा करने के लिए समर्पित था। यहाँ गांधी को बा या माता के रूप में संदर्भित किया गया था क्योंकि उन्होंने भारत में आश्रमों की मां के रूप में सेवा की, की थी।
गांधी और मोहनदास के बीच एक अंतर था, अंतर यह था कि उनके आश्रम में उनके बच्चों का इलाज होता था। गांधी का मानना था कि उनके बेटे विशेष उपचार के लायक नहीं थे, जबकि गांधी को लगा कि मोहनदास ने उनकी उपेक्षा की है। 1917 में गांधी ने बिहार के चंपारण में महिलाओं के कल्याण पर काम किया, जहां मोहनदास नील किसानों के साथ काम कर रहे थे। उन्होंने महिलाओं को स्वच्छता, अनुशासन, स्वास्थ्य, पढ़ना और लिखना सिखाया। 1922 में उन्होंने गुजरात के बोरसाद में एक सत्याग्रह आंदोलन में भाग लिया, भले ही उनका स्वास्थ्य खराब था। उन्होंने 1930 में गांधी के प्रसिद्ध नामक मार्च में भाग नहीं लिया, लेकिन कई सविनय अवज्ञा अभियानों और मार्चों में भाग लेना जारी रखा। नतीजतन उसे उन्हें कई मौकों पर गिरफ्तार किया गया और जेल भेजा गया। उन्नीस सौ उनचालीस में गांधी ने राजकोट में ब्रिटिश शासन के खिलाफ अहिंसा विरोध में भाग लिया, जब शहर की महिलाओं ने विशेष रूप से उनसे उनकी वकालत करने के लिए कहा। गांधी को एक बार फिर गिरफ्तार कर लिया गया और एक महीने के लिए एकांत कारावास में रखा गया। उनकी तबीयत खराब हुई, लेकिन उन्होंने आज़ादी के लिए लड़ाई जारी रखी। 1942 में उन्हें भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लेने के लिए मोहनदास और अन्य स्वतंत्रता सेनानियों के साथ फिर से गिरफ्तार कर लिया गया। उन्हें पुणे के आगा खान पैलेस में कैद किया गया था। इस समय तक उनकी तबीयत पूरी तरह से खराब हो चुकी थी और पुणे के डिटेंशन कैंप में उनकी मौत हो गई। तो ये थी कस्तूरबा गांधी जी की जीवनी। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो इसलिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, जय भारत।